हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों हम CDP बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन का एक सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में, ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से किस स्तर में बच्चे अपने समकक्षीय वर्ग के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं? ए है किशोरावस्था, बी है वयस्कावस्था, सी है प्रज्ञ बाल्यावस्था, डी है बाल्यावस्था। तो क्वेश्चन पूछा रहा कि किस स्तर में बच्चे अपने समकक्षीय सदस्य या सक्रिय सदस्य बन जाते हैं। तो प्रज्ञ बाल्यावस्था की जगह पे प्रारंभिक बाल्यावस्था है। जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं तो किशोरावस्था में बच्चे अपने समकक्षीय वर्ग के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं। तो आंसर क्या करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अधिगम के संबंध बंध सिद्धांत बॉन्ड थ्योरी ऑफ लर्निंग के प्रतिपादक हैं। ए है स्किनर, बी है थॉर्नडाइक, सी है पेवलोव, डी है मैस्लो। तो क्वेश्चन पूछा है कि अधिगम के बद्ध सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है। तो जैसे कि हम बात करते हैं इस सिद्धांत के प्रतिपादक हैं थॉर्नडाइक। आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विकास जीव और उसके वातावरण की अंतःक्रिया का प्रतिफल है, यह कथन है। ए है गैसले का, बी है हरलॉक का, सी है स्किनर का, डी है प्याजे का। तो कथन पूछा गया है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कुछ कथन पूछा गया है। तो जैसे कि अभी बात करते हैं, यह कथन दिया है स्किनर जी ने, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र है। ए है शिक्षक, बी है शिक्षण विधि, सी है बालक, डी है पाठ्यक्रम। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र क्या है। इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे कि अभी बात करती है शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र बालक है, तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। समायोजन की प्रक्रिया है। ए है गतिशील, बी है स्थिर, सी है मानसिक, डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि समायोजन की प्रक्रिया किस प्रकार की होती है, ऐसे क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं समायोजन की प्रक्रिया गतिशील होती है, तो आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
बालकों के विकास की किस अवस्था को सबसे कठिन काल माना जाता है? ए है किशोरावस्था, बी है बाल्यावस्था, सी है शैशवावस्था, डी है इनमें से कोई नहीं। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि बालकों के विकास की किस अवस्था को सबसे कठिन काल माना जाता है, तो आंसर हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ए, किशोरावस्था को माना जाता है। ए आंसर हो जाएगा करेक्ट हमारे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि लब्धि होती है। ए है 130 से अधिक, बी है 91, 110 0, 110, सी है 71 से 80, डी है 71 से कम। तो क्वेश्चन पूछा है कि प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि लब्धि क्या होती है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं उनकी बुद्धि लब्धि 130 या 130 से अधिक होती है, तो आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन देखेंगे, सीखने की असफलता का कारण समझने की असफलता है, यह कथन है। ए है मॉर्सेल का, बी है मॉर्गन का, सी है वेलर का, डी है स्काउटेट का। तो जैसे कि क्वेश्चन पूछा है कि सीखने की असफलताओं का कारण समझने की असफलता है, यह कथन किसने दिया है? तो कथन है यहाँ पे, तो ये कथन दिया है मॉर्सेल के द्वारा गया, तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक कक्षा में एक शिक्षक पढ़ाने के लिए बाल केंद्रित उपागम का प्रयोग कर रहा है, यह तरीका उपयुक्त नहीं है। ए है समूह वार्तालाप के लिए, बी है प्रोजेक्ट विधि के लिए, सी है प्रदर्शन के लिए, डी है प्रश्नोत्तर के लिए। तो जैसे कक्षा में क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि एक कक्षा में एक शिक्षक पढ़ाने के लिए बाल केंद्रित उपागम का प्रयोग कर रहा है, यह तरीका उपयुक्त नहीं है। क्वेश्चन नहीं में पूछा जा रहा है, इसी के अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है। तो जैसे कि अभी बात करते हैं, हमारा नहीं वाला होगा कि प्रदर्शन के लिए, तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य स्तर पर कक्षा फर्स्ट से कक्षा एट तक की पाठ्यचर्या का निर्माण करती है। A S C E R T, B A N C T E, C A N C E R T, D A C MAT. तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि राज्य स्तर पर कक्षा फर्स्ट से एट तक की पाठ्यचर्या का निर्माण कौन करते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं एस सी ई आर टी के द्वारा एक से लेकर कक्षा आठ तक की पाठ्यचर्या का निर्माण किया जाता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते रहें, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षक अपनी संपूर्ण विषम या विषय सामग्री को छोटे छोटे खंडों में विभाजित करके छात्रों के समक्ष प्रस्तुत करता है। यह अधिगम के किस नियम पर आधारित है? ए है तत्परता का नियम, बी है मनोवृत्ति का नियम, सी है बहुप्रतिक्रिया का नियम, डी है आंशिक क्रिया का नियम। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि शिक्षक अपनी संपूर्ण विषय सामग्री को छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित करके छात्रों के समक्ष प्रस्तुत करता है। यह अधिगम के किस नियम पर आधारित है? इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं, जब इस प्रकार की शिक्षक प्रक्रिया कर रहा है तो जाहिर सी बात है टीचर है जो कि आंशिक प्रक्रिया या क्रिया का नियम आधारित है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बुद्धि परीक्षणों में मानसिक आयु का प्रयोग सर्वप्रथम किस सन में किया गया? ए है 1905, बी है 1906, सी है 1907, डी है 1908। तो क्वेश्चन में कहा जा रहा है या पूछा जा रहा है कि बुद्धि परीक्षणों में मानसिक आयु का प्रयोग किस वर्ष या सर्वप्रथम किस सन में किया गया था या किया गया। तो यहाँ पे बात करते हैं तो इसके अकॉर्डिंग आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा 1908 में बुद्धि परीक्षणों व मानसिक आयु का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन देखते हैं पहले, एक शिक्षक कक्षा में अध्यापन कार्य करते समय पुनर्वलन का उपयोग उस समय करता है जब वह है। ऑप्शन है दो प्रश्नों के मध्य सहचर्य उत्पन्न करना चाहता है, बी है प्रश्न व सही उत्तर के मध्य सहचर्य उत्पन्न करना चाहता है, सी है अधिगम हेतु पुनर्वलन की प्रासंगिकता सुनिश्चित करना चाहता है, डी है कक्षा में विद्यार्थियों को पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु पर ध्यान केंद्रित करना चाहता है। तो जैसे कि हम बात करते हैं क्वेश्चन में चला कि एक शिक्षक है जो एक कक्षा में अध्यापन कार्य करते समय पुनर्वलन का उपयोग कर रहा है, तो उस समय वह जब वह क्या करना चाह रहा है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे वह प्रश्न वह सही उत्तर के मध्य सहचार उत्पन्न करना चाह रहा है या चाहता है, तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा इसको होने वाला बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अध्यापक निर्मित तथा मानकीकृत परीक्षणों में मुख्य अंतर होता है। ए वस्तुनिष्ठता का, बी ए मानकों की उपलब्धता का, सी ए प्रशासन की सुगमता का, डी ए समग्र गुणवत्ता का। तो क्वेश्चन पूछा रहा कि अध्यापक निर्मित तथा मानवीकृत परीक्षणों में मुख्य अंतर होता है। यह क्वेश्चन पूछा रहा है कि जिसकी तो यहाँ पे बात करती है मानकों की उपलब्धता का मुख्य अंतर होता है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जब एक क्षेत्र का अधिगम दूसरे क्षेत्र के अधिगम में सहायता करता है तो उसे कहते हैं। ए अधिगम का धनात्मक अंतरण, बी ए अधिगम का ऋणात्मक अंतरण, सी ए अधिगम का शून्य अंतरण, डी ए अधिगम का परम अंतरण। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जब एक क्षेत्र का अधिगम दूसरे क्षेत्र के अधिगम में सहायता करता है तो उसे क्या कहते हैं या कहते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं अधिगम का धनात्मक अंतरण उसे कहा जाता है, तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मध्य भोजन के दौरान उच्च जाति के विद्यार्थी निम्न जाति के विद्यार्थियों के साथ एक पंक्ति में भोजन करने से इनकार करते हैं तो आप क्या करेंगे? ए आप पृथक बैठक अव्यवस्था करने हेतु सहमत हो जाएंगे, बी आप उच्च अधिकारियों से निर्देशन प्राप्त करेंगे, सी आप विद्यार्थियों को एक साथ बैठकर भोजन करने के लिए सहमत कर लेंगे, डी आप विद्यालय में मध्य भोजन पकाना बंद कर देंगे। तो जैसे क्वेश्चन पूछा रहा कि मध्य भोजन के दौरान उच्च जाति के बच्चे या विद्यार्थी निम्न जाति के विद्यार्थियों के साथ एक पंक्ति में भोजन करने से इनकार कर देते हैं तो आप शिक्षक होने के नाते क्या करेंगे, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं इसके अकॉर्डिंग आप विद्यार्थियों को एक साथ बैठकर भोजन करने के लिए सहमत कर लेंगे, तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इस अवस्था को मिथ्य परिपक्वता का समय भी कहा जाता है। ए शैशवावस्था, बी है बाल्यावस्था, सी है किशोरावस्था, डी है प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन पूछा रहा कि इस अवस्था को मिथ्य पक्वता का समय भी कहा जाता है, तो कौन सी अवस्था को कहा जाता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं मिथ्य पक्वता का समय भी कहा जाता है, तो वह अवस्था होती है बाल्य अवस्था। तो आंसर करेक्ट है इसका होगा हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा जाता है, यह परिभाषा दी है। ए है मुरे, बी है एडलर, सी है क्रो व क्रो, डी है जे बी वॉटसन। तो क्वेश्चन में कहा कि बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा गया जा गया है, तो यह परिभाषा किसने दी है, यह क्वेश्चन में कहा जा रहा है या पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा जाता है, यह परिभाषा या डेफिनेशन या यह कथन दिया है वो है क्रो व क्रो ने कहा है। तो आंसर क्या करेक्ट रहेगा इसका होगा हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिकांश मनोवैज्ञानिकों के मतानुसार बुद्धि का विकास निम्नलिखित में से किस आयु स्तर तक पूर्ण हो जाता है? ए है सोलह वर्ष, बी है पच्चीस वर्ष, सी है चालीस वर्ष, डी है जीवन पर्यंत। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि अधिकांश मनोवैज्ञानिकों के अनुसार या मतानुसार बुद्धि का विकास निम्नलिखित में से किस आयु स्तर तक पूर्ण हो जाता है? तो इसके अकॉर्डिंग आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा हमारा सोलह वर्ष तक हो जाता है। तो आंसर होगा हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रदर्शन शिक्षण विधि आदर्श विधि है। ए प्राथमिक स्तर पर अध्ययनरत बालकों हेतु, बी है उच्च प्राथमिक स्तर पर अध्ययनरत विद्यार्थियों हेतु, सी है उच्च प्राथमिक स्तर पर अध्ययनरत विद्यार्थियों हेतु, डी है उच्च कक्षाओं में अध्ययनरत विद्यार्थियों हेतु। तो क्वेश्चन में रहा कि प्रदर्शन शिक्षण विधि आदर्श विधि है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे उच्च प्राथमिक स्तर पर अध्ययनरत विद्यार्थी हेतु, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण को माना जाता है ए है समग्र, बी है आणविक, सी है बी तथा माफ कीजिए बी ए तथा बी दोनों ही, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि शिक्षण को माना जाता है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन को आणविक माना जाता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे शिक्षण कार्य का प्रमुख गुण है। ए है विभिन्न उद्दीपकों का प्रयोग करना, बी है विभिन्न अधिगम परिस्थितियों का प्रयोग या उपयोग करना, सी है शिक्षक एवं विद्यार्थियों के मध्य अंतःक्रिया, डी है शिक्षक द्वारा स्वयं की क्षमताओं का उपयोग करना। तो जैसे क्वेश्चन पूछा रहा कि शिक्षण कार्य का प्रमुख गुण क्या है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं कि शिक्षण कार्य का प्रमुख गुण है शिक्षक एवं विद्यार्थियों के मध्य अंतःक्रिया करना। तो आंसर is correct हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ने सामूहिक चेत अचेतन का संप्रत्य दिया था। A Jung, B A Freud, C A Adler, D A Sulin Sullivan. तो जैसे कि क्वेश्चन पूछा कि ने सामूहिक अचेतन का संप्रत्य दिया है, किसने सामूहिक अचेतन का संप्रत्य दिया है, यह क्वेश्चन को इस प्रकार से समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे, इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा ए, युंग ने सामूहिक अचेतन का संप्रत्य दिया है। तो करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्पेयरमैन 1904 के अनुसार तर्क करने की क्षमता और समस्याओं समाधानों करने की क्षमता कहलाती है। ए है एस कारक, बी है जी कारक, सी है विशिष्ट बुद्धि, डी है सांस्कृतिक बुद्धि। तो क्वेश्चन पूछा रहा कि स्पेयरमैन के अनुसार तर्क करने की क्षमता और समस्या समाधान करने की क्षमता कहलाती है। तो क्वेश्चन में यह पूछा जा रहा है। तो जैसे कि आप बात करते हैं जी कारक की जो क्षमता है समस्या समस्या समाधान करने की क्षमता कहलाती है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग बी। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षा में फ्रोबेल का महत्वपूर्ण योगदान था का विकास। ए है व्यवसायिक स्कूल, बी है पब्लिक स्कूल, सी है किंडरगार्टन, डी है लैटिन स्कूल। तो जैसे क्वेश्चन पूछा कि शिक्षा में फ्रोबेल का महत्वपूर्ण योगदान था विकास, तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा रहा है। तो जिसकी बात करती हैं फ्रोबेल का महत्वपूर्ण योगदान था जो कि किंडरगार्टन विधि का विकास, तो किंडरगार्टन का विकास, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी किंडरगार्टन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विकास के मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादन ने किया था। ए है इरेक्सन, बी है फ्राइड, सी है कॉलर, डी है वॉटसन। तो क्वेश्चन पूछा है कि विकास के मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादक किसने किया था, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो बात करते हैं विकास मनोवैज्ञानिक या बात करते हैं यहाँ पे मनोसामाजिक सिद्धांत का विकास का सिद्धांत इरेक्शन ने दिया था। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखते हैं, एक प्रसामान्य 12 वर्ष की आयु के बच्चे में सबसे अधिक होना संभव है। ए है कुल प्रेरक संबंध में कठिनाइयां, बी है वयस्कों को खुश करने के बारे में दुष्यंतता की अनुभूति, सी है अब और यहाँ में उसकी रुचियों को सीमित करना, डी है समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी। तो जैसे क्वेश्चन पूछा रहा है कि एक प्रसामान्य 12 वर्ष की आयु के बच्चे में सबसे अधिक संभव है, क्या संभव है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी सबसे अधिक होना संभव है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, समावेशित विद्यालय योजना के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? ए है समानता की भावना का विकास, बी है धनात्मक आत्मसम्मान का विकास, सी है विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों में आत्महीनता की भावना का विकास, डी है विशेष बालकों के नैतिक आचरण को उठाना। जैसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि समावेशित विद्यालय योजना के संदर्भ में कौन सा गलत है, तो कथन गलत पूछा जा रहा है। तो जैसे कि क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है और आंसर भी इसी के अकॉर्डिंग देना है। CTET में बहुत होता है कि नेगेटिव में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हम जल्दबाजी में क्वेश्चन पढ़ते हैं और आंसर उसका पॉजिटिव में देते हैं और फिर चेक करते हैं तो आंसर हमारा गलत होता है। तो पहले हम क्वेश्चन को बी केयरफुली पढ़ेंगे, फिर उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। तो जैसे कि क्वेश्चन एक बार फिर दोबारा से देखेंगे, क्वेश्चन पूछा रहा कि समावेशित विद्यालय योजना के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है, तो कथन गलत देखना है हमें, यहाँ पे पॉजिटिव नहीं छांटना है, नेगेटिव छांटना है, वही हमारा आंसर होगा। तो जैसे कि हम ये बात करते हैं विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों में आत्महीनता की भावना का विकास, तो आंसर हमारा यही हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक बालक के हाई स्कूल कक्षा में फेल हो जाने पर उसके माता-पिता द्वारा कोई प्रतिक्रिया व्यक्त न कर अपने कार्य में व्यस्त हो गए। माता-पिता का यह व्यवहार निम्नलिखित में से किस मनोरचना के अंतर्गत है? ए पलायन, बी ए विस्थापन, सी ए समन, डी ए दमन। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक बालक के हाई स्कूल कक्षा में फेल हो जाने के या हो जाने पर उसके माता-पिता द्वारा कोई प्रतिक्रिया व्यक्त न कर अपने कार्य में व्यस्त हो गए, तो इस प्रकार से माता-पिता द्वारा यह व्यवहार निम्नलिखित में से किस प्रकार मनोरचना के अंतर्गत आता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करती है यह व्यवहार समन के अंतर्गत आता है, तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में। एक शिक्षिका प्राय ही अपने विद्यार्थियों की शिकायत प्रधानाचार्य से करती रहती है। शिक्षिका का यह व्यवहार संकेत करता या संकेत है ये उसके श्रेष्ठ एवं जागरूक होने का, बी है श्रेष्ठ समायोजन का, सी है कुसमायोजन का, डी है प्रधानाचार्य को सहयोग करने का। तो जैसे क्वेश्चन पूछा रहा कि एक शिक्षिका है प्राय अपने ही विद्यार्थियों की शिकायत प्रधानाचार्य से करती रहती है, तो यह शिक्षिका का व्यवहार या किसकी ओर संकेत करता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे कि बात करते हैं इस प्रकार से यह शिक्षिका का कुसमायोजन की ओर संकेत करता है, तो आंसर इसका अकॉर्डिंग हो जाएगा हमारा सी। तो दोस्तों सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। इसी प्रकार के जबरदस्त सेशन के साथ में अगले सेशन में मिलती है। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।